बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम जी। इस लेक्चर के अंदर हम जो काम करने वाले हैं वो है तीस ऐसी कमांड्स को यूज़ करके हम आर को प्रैक्टिस करेंगे जो बहुत ही दफ़ा यूज़ होती हैं whenever you are doing some data analysis in R. वो तीस बेसिक कमांड्स कौन कौन सी हैं उन्हीं को हमने पढ़ना है। एंड बिलीव मी, आपको रट्टा लगाने की ज़रूरत नहीं है, ये नोटबुक आपको फ्री में मिल जाएगी और आपको ऑफ कोर्स जो गिटहब का हमारा रेपो का लिंक है उसके अंदर ही मैं इसे अपलोड करूँगा। And from there you can learn कि किस तरीके से आप बेसिक कमांड्स जो हैं वो आर की सीख सकते हैं। ठीक है, so let's jump into it. Screen मैं आपके सामने शेयर करता हूँ और सबसे पहला काम हम करेंगे आर स्टूडियो को ओपन यहाँ से, एंड जैसे हमारा आर स्टूडियो ओपन होगा then we will look into it. लें जनाब, आर स्टूडियो ओपन हो गया और हमने क्या काम करना है, हमने यहाँ पे स्क्रिप्ट जो बना होता है, नहीं भी बना तो न्यू स्क्रिप्ट बनाना है। और क्योंकि आज हमारे पास नाइन तक हमने काम कर लिया था, आज फाइल का नाम हम रखेंगे कंट्रोल एस करने के बाद टेन थर्टी। अब मैं यहाँ पे देखें थर्टी लिखूंगा बेसिक कमांड्स इन आर। ठीक है, मैंने सेव कर लिया इसे। अब ऑफ कोर्स आप, आप जो हैं वो काउंटिंग साथ साथ करते जाइएगा, लेकिन मैं जो है यहाँ पे सबसे पहले तो लाइब्रेरी करूँगा, लाइब्रेरी पैकेजेस। अगेन वही आपको पता लग गया होगा कि सिनेरियो हमने सेम रखना है, नंबरिंग करें या ना करें। सो सबसे पहले हम लाइब्रेरी करेंगे अपना जो रीड एक्सेल है, क्योंकि मैं टाइटैनिक का डेटा पहले रीड करूंगा क्योंकि उससे हमारी काफ़ी ज़्यादा इंसित हो चुकी है एंड we know कि वो कैसा डेटा है। And then we will see अगर कोई और हमें पैकेज चाहिए हुआ। ठीक है, for now we will just do read Excel. और कल वाली नोटबुक जो है डिस्ट्रीब्यूशन जिसमें हमने देखी थी, सबसे ऊपर हमने ये वाला डेटा कुछ इस तरीके से लेके आए थे। ठीक है, सो यहाँ पे हम डेटा को इंपोर्ट कर लेते हैं डीएफ के अंदर, राइट। और यहाँ पे मेरे पास कोई भी इन्वायरमेंट में चीज़ नहीं है, that means मैं यहाँ से इन दोनों कोड्स को रन करता हूँ and this is how our data is imported, right जी। अब मैं यहाँ पे नंबरिंग करूँगा। ठीक है, नंबर वन कमांड जो पहली है हमारे पास, आप कोई भी कमांड यहाँ पे लिख सकते हैं। जो बेसिक कमांड है वो है व्यू की, व्यू डेटा फ्रेम। ठीक है, जब आप इसको रन करते हैं तो आपका डेटा इस तरीके से आ जाता है। एंड यूजुअली जो आर प्रोग्रामर्स होते हैं या जितने भी प्रोग्रामर्स हैं ना, उनको कीबोर्ड से ज़्यादा इश्क होता है, माउस सिर्फ उनके साथ होता है, समझ रहे हैं। वो कीबोर्ड से शॉर्टकट से इंटर और इस तरह की चीज़ें दबाते हैं। क्यों? रीज़न बिहाइंड that, थोड़ा सा वो you know थोड़ा सा प्रोग्रामर टाइप लुक आ जाती है, समझ रहे हैं बात को। लोग समझते हैं बहुत मुश्किल चीज़ है, ये पता नहीं क्या कर रहा है, इसने ऐसे करके इंटर दबाया, कंट्रोल एंटर दबाया, पता नहीं क्या हो गया, सही है।
तो that's why they use view की कमांड। और व्यू की कमांड सबसे पहले यूज करते हैं लोग, ये होता है डेटा को व्यू करने के लिए, to view the data frame, ठीक है। सेकंड जो हमारे पास कमांड है इसको मैं बोलूंगा एस टी आर, ये भी आपको पता है बहुत आसान कमांड है। इससे आपके पास स्ट्रक्चर आ जाती है डेटा की, जो नीचे आपके सामने इस तरीके से शो हो रही है कि डेटा किस तरीके से हमारे पास आ रहा है, ठीक है, to see the structure of data frame. Third one is हमारे पास जो तीसरी कमांड है वो बहुत आसान है, ये बेसिक कमांड्स हैं, ये बेस आर के अंदर मौजूद हैं। तीसरी कमांड है आपके पास समरी डी एफ। इससे क्या होता है, आपके डेटा फ्रेम की समरी आपके सामने आ जाती है। मैं इसको रन करके आपको दिखाता हूं, देन वी विल सी। ये है आपका डेटा और इस डेटा के अंदर आप गौर करें हर वेरिएबल का मिनिमम मैक्सिमम, खासतौर पे न्यूमेरिक वेरिएबल्स का, और आपके पास डिफरेंट किस्म की उनकी जो चीज़ें आ जाती हैं। अगर आपके पास कैटेगोरिकल वेरिएबल है तो सिर्फ उनकी क्लास आएगी और उनका मॉड आएगा, ठीक है। एंड यूजुअली ये क्लास और मॉड ये क्या है, करेक्टर फॉर्म में आ रहा है। Why? Because there are some something that we need to use. जब मैं आपको दोबारा से स्ट्रक्चर की कमांड लगा के दिखाऊंगा देन यू विल सी, उसके अंदर हम N A dot R M करके चीज़ को दोबारा से देखते हैं और उससे क्या होता है, स्ट्रक्चर की कमांड के अंदर हमारे पास ये सारे की सारी वैल्यूज जो हैं वो करेक्टर की बजाय ओरिजिनली शो होने लग जाते हैं। But on the other side summary की कमांड होती है to summarise the numeric data most of the time, ठीक है, न्यूमेरिक डेटा के लिए। इसके लिए और भी कमांड्स बनी हुई हैं, but I will go with the simple ones and then it will be easy. Then the next one is आपने डिम की कमांड लगानी होती है। डिम की कमांड क्या होती है? डिम की कमांड को बोलते हैं डायमेंशन, जो मैंने आपको कल भी बताई थी, और जिसके अंदर हमारे पास क्या होता है, डायमेंशंस आ जाती हैं डेटा की। डायमेंशन क्या होती है आपको मैंने बड़ी दफ़ा समझाया, रोज एंड कॉलम्स को हम डायमेंशन बोलते हैं, ठीक है। तो मैं यहाँ पे फोर लिख देता हूँ डिम, और इसके आगे डी एफ लिखेंगे to see the dimensions of the data frame. इसको रन करता हूँ, आठ सौ इक्यानवे बाई पंद्रह का हमारा डेटा है, ठीक है। आठ सौ इक्यानवे बाई पंद्रह क्या है, दो एक्सिस हैं, एक रोज का एक कॉलम्स का। पहला एक्सिस होता है रोज का हमेशा, आठ सौ इक्यानवे रोज हैं, पंद्रह कॉलम्स हैं, समझ रहे हैं ना बात को, डबल डायमेंशन का डेटा होता है। अच्छा, मैं यहाँ पे काफ़ी एंटर मार लेता हूँ ताकि आपको बारी बारी मैं समझा सकूँ। पांचवी कमांड, पांचवी कमांड आपके पास जो है डायमेंशन के बाद आप हेड की भी लगा सकते हैं, हेड डी एफ, हेड और डेटा फ्रेम का हेड ले लें। हेड का क्या मतलब है, बड़ी गौर से देखिएगा। यहां पे मैं बैठा हूं ना आपके सामने, ठीक है, एक पूरी बॉडी होती है और उसका कुछ हिस्सा सर होता है, कुछ हिस्सा यानी कि टॉप से पता चल जाए कि ये कौन है, और हमारा हेड बताता है कि हम कौन है। चेहरा एक यूनिक चीज़ है ना, वरना तो बॉडी पार्ट सभी के पास होते हैं। सो, चेहरे की बेस पे इसको बोला जाता है हेड। इसी तरीके से जब आप डेटा का हेड काट लें, आई एम नॉट सेइंग कि मेरा काटने बैठ जाओ नाउज़ बिल्ला, सो कभी सोचिए अभी ना, मैं बहुत दूर बैठा हूँ, लेकिन तस्वीरों पे ऐसा हो सकता है। तो वो जो हेड काट के आप देखते हैं कि डेटा कैसा नजर आ रहा है, दैट मीन्स कि ये डेटा जो है आपको एक ग्लिम्स दे रहा है। डेटा का हेड लेके टॉप वाली रोज आ रही है, ठीक है। अब हाथी की मिसाल लेते हैं क्योंकि आई डोंट हैव टेल, तो डेटा की टेल भी होती है।
समझ रहे हैं? एंड पे टेल होती है, एंड वाली रोज जो है वो टेल है, टॉप वाली हेड है। यूजुअली पहली 6 से 10 रोज जो हैं वो हेड के अंदर ऑटोमेटिकली आ जाती हैं, but you can also define this thing. इसी तरह टेल होती है। सो हेड एंड टेल दोनों चीज़ें हम देखते हैं कि ये कैसे आपको डेटा की नज़र आती हैं और इस पे सब कुछ डिपेंड करता है। हेड आपने लगाया, मैं इसको रन करता हूँ, you will see कि आपके पास कितनी रोज आ गई हैं जी। पहली 0 से लेके ये देखें 1 2 3 4 5 6 रोज आ गई, ठीक है। तो हेड आपने किया तो टॉप 6 रोज आ गई हैं। अगर मैं यहाँ पे फॉर एग्जांपल, अ, यहाँ पे कोई कमांड आप फर्दर लगाना चाहूँ हेड के ऊपर, तो पहली टॉप 6 रोज के ऊपर ही वो कमांड लगेगी। समझ रहे हैं बात को? अगर मैं किसी चीज़ का हेड लेके कंट्रोल शिफ्ट एम करूंगा तो डी एफ की पहली 6 कमांड्स पे वो चलेगा, 6 डेटा पे। ये हम कब यूज करते हैं? जब डेटा बहुत बड़ा हो, सिर्फ हमने अपने डेटा की डिस्ट्रीब्यूशन की बेस पे क्विकली ग्राफ बनाने हो, ठीक है। देन हमारे पास 6 है टेल, इसको मैं बोल देता हूं टेल, जैसे मैंने आपको पहले समझाया, this is actually the last part, ठीक है, समझ आ गई, ये लास्ट में है। और डेटा लास्ट और फर्स्ट का क्या मतलब है? जैसे डेटा ये सॉर्टेड है ना आपके पास, उसकी बेस पे मैं कह रहा हूं, आप अगर इसको खुद से अरेंज करेंगे देन इट विल चेंज, ठीक हो गया। तो हमारे पास टेल आ गई, हमारे पास हेड आ गया। देन ऑफ कोर्स मैंने आपको डायमेंशन बताई थी ऊपर, लेकिन उसको सेपरेटली भी हम कर सकते हैं। नंबर ऑफ रो यानी कि एन रोज, एन रो से हमें नंबर ऑफ रोज पता चल जाती है, 891 है, ठीक है। अगर मैं यहीं पे एन कॉल लिखूंगा तो मेरे पास नंबर ऑफ कॉलम्स आ जाएंगे, सिंपल, ठीक है। So number of rows and number of columns, बहुत देखिए छोटी छोटी मुंडी मिटी सी कमांड है और इस इन कमांड्स को आप सीख के बहुत काम कर सकते हैं। And I will show you के किस तरीके से आता है। अच्छा जी, देन मुझे चाहिए कॉलम्स जो 15 हैं मेरे पास उनके नेम्स, तो आप यहां पे लिखेंगे कॉल नेम्स, सिंपल, बहुत ही आसान। आपने सिर्फ कॉल नेम्स लिखने, आपके पास कॉलम्स के नेम्स आ गए। सो आप देख रहे हैं कि इंग्लिश को ही मिक्स करके फंक्शंस बने हुए हैं। N row, number of rows, N column, number of columns, col names, column के नेम्स, ठीक है। अब एक और कमांड हमारे पास होती है, हम हर एक कॉलम के ऊपर कोई कमांड अगर लगाना चाहते हैं, हर एक कॉलम के ऊपर, फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे चलें इसको हम रो नेम्स को भी यहीं पे 9 के अंदर कंसिडर कर लेते हैं पहले तो, तो इसको मैं अलहदा से नहीं करता क्योंकि row names and column name same चीज़ है, तो यहाँ पे इसको मैं लिख लेता हूँ, ठीक है। ये देखें ये रो के नेम्स हैं, और रो का नेम्स कैसे आता है, क्योंकि 891 रोज हैं तो 1 2 3 4 5 6 ऑफ कोर्स वैसे ही नेम्स आने हैं। लेकिन अक्सर औकात टाइम सीरीज के डेटा में रो के नेम्स टाइम की बेस पे होते हैं, समझ रहे हैं ना बात को, किस टाइम पे वो डेटा लिया गया, तो वो रो का एक स्पेसिफिक पॉइंट होता है। जैसे आप कॉलेज या यूनिवर्सिटी के अंदर जब होते हैं तो जब आप जाते हैं डिफरेंट जगहों के ऊपर कॉलेज या यूनिवर्सिटी के अंदर जब आप अपनी अटेंडेंस लगाते हैं, यू नो बेटर कि उस अटेंडेंस की बेस पे आपके कॉलेज या यूनिवर्सिटी के अंदर आपकी अटेंडेंस काउंट होती है और check in checkout time count होता है, ठीक है। सो वो चेक इन चेकआउट टाइम आपका बेसिकली रो का नेम होता है या कॉलम का नेम होता है जिसकी बेस पे वो सारा कुछ चल रहा होता है, ठीक है। So you need to be careful with that. मेरा कैमरा जो है वो स्टक हो गया, just one second, now it's working fine. Okay, ये हो गया row names and columns name. And then हमारे पास एस अप्लाई का एक फंक्शन होता है, ठीक है, और ये बेसिक डेटा पे भी लगता है और आप इसको डिफरेंट तरीके से लगा सकते हैं। अब ये क्या करेगा, हमें क्लास बताएगा ईच कॉलम की, यानी कि जितने भी हमारे पास कॉलम्स हैं उनकी क्लासेस क्या क्या हैं, ठीक है। मैं इसको रन करता हूं, यू विल सी अब आपके पास सर्वाइव्ड है, ये न्यूमेरिक क्लास से बिलोंग करता है, पी क्लास ये भी न्यूमेरिक है, सेक्स करेक्टर है, एज न्यूमेरिक, यानी कि जो स्ट्रक्चर वाला हमने लगाया था ना, अगर आप वो नहीं लगाना चाहते तो हर कॉलम की आपके पास क्लास आ जाएगी। एस अप्लाई का मतलब ये होता है कि आपने, अ, data types of each column, अगर या आप ईच कॉलम का कोई एक स्पेसिफिक पैरामीटर देखना चाहते हैं, then you can write this command, जिसको हम एस अप्लाई बोलते हैं, ठीक है। यानी कि अप्लाई करो तकरीबन सभी कॉलम्स के ऊपर, डेटा फ्रेम के सभी कॉलम्स और उनकी क्लास बता दो, ठीक है। हम ये भी कर सकते थे, क्लास, क्लास का फंक्शन लगा के डीएफ के ऊपर लगा देते, तो ये हमारे पास क्या आ रहा है, पूरे डेटा फ्रेम की क्लास आ रही है, पूरे डेटा फ्रेम की। अगर मैं इसको डॉलर साइन लगा के पी क्लास की क्लास देखना चाहूं, देन इट्स न्यूमेरिक, ठीक है। तो ये जो एक फंक्शन था मेरे पास जो मैं अकेले कॉलम पे लगाया, एस अप्लाई से मैं वही फंक्शन उठा के मल्टीपल कॉलम्स पे लगा पा रहा हूं। एस अप्लाई का फंक्शन ऐसा होता है, ठीक है। एस अप्लाई आप पहले लिखेंगे, फिर आप डेटा फ्रेम का नाम देंगे। अब ये जो काम होगा एस अप्लाई का, ये सारे कॉलम्स पे होगा और ये वाला फंक्शन लगेगा। So this is how you can combine two functions and you don't need to write. For example यहाँ पे अगर मुझे पूरे डेटा फ्रेम की क्लास चाहिए होती तो मैं हम डी एफ डॉलर साइन फलां, डी एफ डॉलर साइन फलां, डी एफ डॉलर साइन फलां, तो मैं लिखता जाता, मेरे पास आते जाते। But the thing is to, to use that into one go, you can use S apply का फंक्शन। एंड एस अप्लाई बहुत ज़्यादा दफ़ा यूज होता है जब कभी भी आपने कोई काम करना हो, खासतौर पे कंकैटिनेशन के साथ, ठीक है। अब हम आगे क्या करते हैं, लेवल ऑफ जो कॉलम्स है वो देखते हैं, और उसके लिए मैं यहाँ पे लिखता हूँ लेवल्स, सॉरी यहाँ पे मैं लिखता हूँ लेवल्स। लेवल्स लिखने के बाद अगर मैं यहाँ पे किसी भी एक कॉलम का नाम लिख दूं, फॉर एग्जाम्पल मैं यहाँ पे से फॉर एग्जाम्पल ये वाला नाम लिखता हूँ, ठीक है, एक कॉलम है, हम यहाँ पे लेवल्स ऑफ फैक्टर वेरिएबल देख सकते हैं। लेट मी सी कि ये काम करता है कि नहीं, चेक करें क्या आया है, नल, ठीक है। अब मैं क्या करता हूं, यहीं पे पी क्लास लिखता हूं, लेट्स सी हमारे पास नल, क्लास लिखते हैं, लेट्स सी हमारे पास नल। सो यूजुअली क्या होता है, अगर किसी वेरिएबल के अंदर आपके पास फैक्टर्स मौजूद हैं, फैक्टर फैक्टोरियल का पता है ना, 1 2 3 4 5, और वो फैक्टर वेरिएबल है, then you can see their levels कि पहले कौन सा आ रहा है, दूसरा कौन सा आ रहा है, तीसरा कौन सा आ रहा है, चौथा कौन सा आ रहा है। लेकिन आपको पता है कि आपने पिछले जो कमांड्स रन करके देखी हैं, यहां पे आपके पास कोई भी फैक्टर वेरिएबल, फैक्टर क्लास का कोई नहीं है।
ठीक है। सो आपके पास या तो न्यूमेरिक है या करेक्टर है, ठीक है। न्यूमेरिक करेक्टर, न्यूमेरिक करेक्टर एक लॉजिकल है अडल्ट मेल वाला और अलोन वाला लॉजिकल है, यस नो वाला, लेकिन फैक्टोरियल कोई नहीं है। So how can we do that? We can actually make different factors. So मैं क्या कहता हूं, मेक पी क्लास या क्लास एज फैक्टर, ठीक है। उसके लिए आप क्या कर सकते हैं, आप किसी भी एक कॉलम को पकड़ें, जैसे हम डेटाबेस को अपडेट करते थे इसी तरह एक कॉलम भी अपडेट हो सकता है। सो उसको अपडेट करने के लिए आप लिखेंगे डीएफ का कॉलम क्लास, इसको चेंज कर दो एज फैक्टर के अंदर, यानी कि इसको फैक्टर में तब्दील कर दो डीएफ क्लास। फिलहाल क्या है जी डीएफ क्लास, लेट्स सी, ये, ये करेक्टर है, ठीक है। एंड I know अगर क्लास के अंदर आप जाएं तो आपके पास यहाँ पे फर्स्ट सेकंड थर्ड आ रहा है, ठीक है। ऑफ कोर्स आप पी क्लास को भी देख सकते हैं, 1 2 3 आ रहा है, but you can change that as factor. अगर मैं इसको पी क्लास को भी चेंज करना चाहूँ, I can do that, so it doesn't matter कि कौन सी आप चीज यूज करें। मैं जैसे इसको रन करूंगा, नाउ यू सी कि हमारा ये वाली कमांड रन कर गई है, ठीक है। अब मैं क्या करता हूं, levels of P class check करता हूं, 1 2 3 हो गया। इसका मतलब ये हुआ कि इसको हमने ऑर्डिनल वेरिएबल के अंदर कन्वर्ट किया लाइक दिस, और उसके ऑर्डर को मेंटेन किया या देखा कि किस ऑर्डर में है। और यूजुअली ये ऑटोमेटिकली ऑर्डर ले लेता है, but you can define the order by yourself. और ये काम प्लॉटिंग के अंदर बहुत ज्यादा दफा यूज होता है, how and which column should come first and which column should go second and third and fourth and so on, ठीक है। So whenever you are looking into different kind of columns, अब आप देखिएगा जैसे मैं एस अप्लाई डी एफ क्लास दोबारा से रन करता हूं, यू सी कि हमारे पास यहां पे ये फैक्टर क्लास का हो गया P class. So sometimes when you read the data you will not find factor in your data, आपको डिफाइन करना पड़ता है फैक्टर। समझ आ गई बात की? एंड यही वजह है कि ये बहुत इंपॉर्टेंट एक फंक्शन है जो आप मल्टीपल टाइम्स यूज करेंगे, ठीक है। लेवल्स हमेशा फैक्टर्स में ही होते हैं, किसी ऑर्डिनल या नॉमिनल, uh, ऑर्डिनल, uh, नॉमिनल वेरिएबल में नहीं होंगे, ठीक है जी। अब हम यहाँ पे क्या करते हैं, यहाँ पे हम मिसिंग वैल्यूज को फाइंड आउट करते हैं, और मिसिंग वैल्यू, वैल्यू को फाइंड आउट करने के लिए हम सम लगाते हैं। सॉरी, मैं यहाँ पे लिखता हूँ इज डॉट एन ए, ये आपको पता है, और डी एफ लिख दूंगा, इससे मेरे पास मिसिंग वैल्यूज आ जाएंगी, लेकिन वो true false true false true false में आ रही हैं। सो हम क्या करते हैं, इसी के पीछे सम लगा देते हैं, सेम वही चीज लेकिन पीछे सम लगा देना, एंड हियर वी गो, ये आ गया 869, ठीक है। सो हमारे पास टोटल जितनी मिसिंग वैल्यूज हैं वो सारी की सारी आई हैं, total missing values, not in one column, not in another column, total missing values आई हैं। And we can check that missing values like this, ठीक है। सम आ गया, फिर इसके बाद हम हर कॉलम में भी देख सकते हैं, जो मैंने पिछले लेक्चर्स में भी आपको पढ़ाया, but these are the basic commands and we can see. For example अगर आप स्पेसिफिक कॉलम में देखनी है, एज के कॉलम में 177 है, ठीक है। इसी तरीके से आप डेक के कॉलम में भी देख सकते हैं या अदर कॉलम्स में भी देख सकते हैं, but I will move forward now. तेरहवां जो हमारी कमांड होगी ये this, this would be a nice one. क्यों? क्योंकि मैं आपको अभी दिखाता हूं। आप यहां पे मिसिंग वैल्यूज को ही आगे कॉल सम लिख के अगर आप यहां पे सिंपली इज एन ए लिखेंगे, then sorry col sums, yes capital आना है एंड ये स्मॉल आना है, then this function will work, ठीक है। And now you have in each column each missing value, ठीक है। यहां पे आपके पास पूरे डेटा की आई है और यहां पे आपके पास, अ, यहां पे एक डेटा की आई है, यहां पे स्पेसिफिक कॉलम की, यहां पे हर कॉलम की बेस पे आपके पास मिसिंग वैल्यूज आ गई। So usually we use this one and this one together, total missing values and this one specific missing values, okay जी। फिर इसके बाद जो हमारे पास अगली है, हमारे डेटा में सिर्फ और सिर्फ मिसिंग वैल्यूज ही नहीं हम देखते, there is another thing that we need to know, और वो क्या है कि डेटा में डुप्लीकेट्स कितने हैं, डुप्लीकेट्स। और ये काम आपके सिस्टमैटिक रिव्यू में बहुत ज्यादा होने वाला है, टू फाइंड द डुप्लीकेट्स, ठीक है। उसके लिए मैं लिखूंगा यहां पे simple duplicated, duplicated simple command है डीएफ के अंदर। एंड अगर ट्रू फॉल्स आ गया तो किस तरीके से होगा, क्योंकि हमें ट्रू फॉल्स नहीं चाहिए। So what we can do, we can write sum duplicated DF, something like this, and we have 107 duplicates. आपने सोचा था टाइटैनिक के डेटा में इतने, इतने डुप्लीकेट्स हो सकते हैं? So this is how you can find duplicates. Duplicates जो हैं वो आपके डेटा को खराब करते हैं, और ये भी हो सकता है कि सेम डेटा बार बार आया हो, और ये भी हो सकता है कि दो डिफरेंट लोगों का सेम डेटा हो, because we are, we don't have any unique values here. हमारे पास नाम नहीं है टाइटैनिक के पैसेंजर्स के यहाँ पे जो यूनिक होते हैं, ठीक है। यहाँ पे कोई नाम नहीं है, सिर्फ डेटा है, एंड इट कैन हैपन के कुछ डेटा डुप्लीकेट हो, ठीक है, क्योंकि कॉलम्स कम है। So we don't actually see कि ये डुप्लीकेट्स हैं तो इन्हें रिमूव कर दें, we just need to find out कि डुप्लीकेट वो कितने हैं, ठीक है जी। तो ये हमारे पास आ गए। इसके बाद जो हमारे पास और कमांड है, चलें मैं इसको सम डुप्लीकेट्स को पंद्रहवां कर देता हूँ, जस्ट फॉर द सेक कि हमारे पास जो कमांड है वो सेपरेट हो गई है। इसके अलावा हम सबसेट कर सकते हैं डेटा को बाय यूजिंग स्पेसिफिक फंक्शन जो बेस आर के अंदर है, सबसेट कर सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल मैंने सबसेट करना है डेटा को, तो मैं लिखूंगा सबसेट, ठीक है। कैसे करना है, मैं कहता हूं मेरे पास वो लोग आ जाएं डीएफ के अंदर जिनके पास पी क्लास फर्स्ट है, यानी कि फर्स्ट क्लास के पैसेंजर्स। कितना आसान है सबसेट करना, ठीक है। अब मैं इसको अगर रन करूंगा देन यू विल सी कि हमारे पास डेटा वही प्रिंट हो गया है नीचे, क्योंकि we are not storing that into an object या डेटा फ्रेम। अगर आप इसको सेव करना चाहते हैं आप इनके पीछे लिख देंगे डीएफ अंडरस्कोर First class, something like this, and here you go. ये आपके पास 216 लोग ऐसे हैं जो फर्स्ट क्लास में हैं। सिंपल सब सेटिंग करनी है आपने, और एक कमांड ने उठा के फिल्टर लगा दिया। वो जो फिल्टर हम लगा रहे थे ना जी जी प्लॉट टू वाला, ये सबसेट के थ्रू भी आप इजीली लगा सकते हैं। And this is much more easier than using other way around, ठीक है। बट डिपेंड करता है कि आप क्या यूज करना यहाँ पे पसंद करते हैं। Then brings to our 17 point. ये मैंने एक एग्जाम्पल दी है, आप दूसरी एग्जाम्पल्स भी देख सकते हैं। पी क्लास 1 की बजाय मैं यहाँ पे क्लास को फर्स्ट लिख सकता हूँ, फर्स्ट, एंड यहाँ पे क्लास का आर्गूमेंट दे देता हूँ क्योंकि वो दूसरा कॉलम है। अगर मैं इसको रन करूंगा it means the same thing, लेकिन हमारे पास क्या हुआ है, कोई डेटा नहीं आया। रीजन बिहाइंड that, हमारे पास जो स्पेलिंग है फर्स्ट का एफ बड़ा है और मैंने छोटा लिख दिया है। समझ रहे बात की? इसका मतलब यह हुआ कि जब आप सब सेटिंग कर रहे हैं, स्पेलिंग गलत लिखेंगे ना, कमांड चल जाएगी भाई, आना कुछ नहीं है उसके अंदर, जीरो। समझ रहे हैं? सो अगर ऐसा कोई हो तो जैसे वासिफ ने पिछले दिनों काफ़ी 2-3 घंटे लगाए थे एक छोटी सी चीज़ पे, that happens. अगर आपको पहले से किसी की गलतियों से सीख लें तो वो ज़्यादा बेहतर है। सो 216 ऑब्जर्वेशंस है हमारे पास फर्स्ट क्लास की, and this is how you can find it, ठीक है। अब मैंने जैसे आपको बताया था कि आप डेटा को सॉर्ट भी कर सकते हैं, जैसे यहाँ पे मैं कह रहा हूँ कि मेल वाले ऊपर आ जाएं, फीमेल वाले नीचे आ जाएं, so I can click on this sorting button, ये सॉर्ट हो गया। लेकिन ये सॉर्ट सिर्फ व्यू में हो रहा है, it is not actually sorting inside the data जो यहाँ पे सेव है। उसको सॉर्ट करने के लिए you can use different kind of commands. मैं यहाँ पे लिखता हूँ सॉर्ट कर दो, किस बेस पे करना है, now you can say as की बेस पे कर दो। समझ आई बात की? इससे क्या होगा, जो आपका डेटा है नीचे देखिएगा, ये सारा डेटा जो है वो सॉर्टेड एज जो है हमारे पास आ गई है, यानी कि सबसे कम एज हमारे पास 0.42 है और यहाँ पे सबसे ज्यादा 80 है, दो एक्सट्रीम आ गई, ठीक है। And this is how you can view the data कि डेटा आपके पास किस तरीके से आ रहा है, और किसी भी कॉलम को आप सॉर्ट कर सकते हैं। अगर मैं इसी को पी क्लास बोलूं, बल्कि मैं ऐसे करता हूं कि यहां से पी क्लास का एक और लिख लेता हूं, सॉर्ट, सॉर्ट के अंदर D F dollar sign P class, and इसको मैं रन करता हूं। You see हर 891 पूरे का पूरा डेटा आएगा, but this is not the way how you can sort the data. तो कैसे करना है भाई ये भी तो बताऊं ना। उसके लिए आप मिनिमम, आप मिनिमम वैल्यू फाइंड आउट कर लें। फॉर एग्जांपल मैं मिन डी एफ एज की देखता हूं तो वो है हमारे पास, अच्छा यहाँ पे आ रहा है जी हमारे पास एन ए, तो हम N A dot R M is equal to true, let's see, True not they like this T R U, ये हमारे पास पॉइंट फोर टू है। अब क्या हो रहा है, एज के कॉलम के अंदर मिसिंग वैल्यूज हैं, इस वजह से हमने ये कमांड लगानी पड़नी है, ठीक है। इसी तरीके से आप मैक्सिमम भी फाइंड आउट कर सकते हैं एम ए एक्स लगा के, सिंपल, तो आपके पास मैक्सिमम आ जाएगी। So there are multiple ways to of doing same thing, लेकिन अगर आपने सिर्फ ट्रेंड को देखना है कि कैसे चल रहा है, you can also sort this out, ठीक है। तो सॉर्ट आप कर सकते हैं इस तरीके से। इसके बाद आप डेटा को ऑर्डर में लेके आ सकते हैं, ठीक है। That brings to our next command, data को ऑर्डर में कैसे लेके आना है। जैसे मैंने बोला है डेटा को ऑर्डर में लेके आना, डीएफ, डीएफ के अंदर आप स्क्वायर ब्रैकेट से स्टार्ट करेंगे and then you will define, जैसे मैं कहता हूं ऑर्डर, ठीक है। अब ऑर्डर में डेटा कैसे आएगा, आप किसी भी एक कॉलम की बेस पे ऑर्डर में कर सकते हैं। लेट्स सी, मैं इसको एज की बेस पे करता हूं। Now you will see the change in data. यहां पे चेक करें, सबसे पहले अब छोटा बच्चा आएगा, फिर उससे बड़ा, फिर उससे बड़ा, फिर उससे बड़ा। अब आपका डेटा सॉर्ट हो गया है। अब जो कमांड मैं आपको दिखाता हूं अब हुआ क्या है। अब ये हुआ, जब मैं एज पे क्लिक करता हूं तो जैसे सबसे छोटी एज ऊपर आ जाती है और नीचे बड़ी बड़ी जाती रहती है, ये सेम काम हमारे डेटा के अंदर हो गया है, ठीक है। Now this is how you can sort the data inside the data frame. अब आपका डेटा का जब आप हेड करेंगे इस, इस डेटा का जहां पे आपने सॉर्ट कर लिया है, तो वो आपके पास डिफरेंट वे में आएगा। अब आप सोच रहे होंगे कि ये तो हमने सॉर्ट कर लिया एक कॉलम की बेस पे, तो ये कॉमा क्यों लगाया और खाली जगह क्यों छोड़ी है, ठीक है। सो यूजुअली क्या होता है, जब आप कोई भी एक डेटा फ्रेम बताते हैं तो पहले आपने एक रेंज बतानी होती है, फिर दूसरी, एंड पहली आपके कॉलम्स की रेंज होती है, दूसरी आपकी रोज की रेंज होती है। आप दोनों डिफाइन कर सकते हैं, बट हम यहाँ पे क्योंकि ऑर्डर कर रहे हैं एज की बेस पे, तो हमारे पास डेटा ऐसे आ गया। अगर मैं इसको पी क्लास की बेस पे करूं, मैं एंटर करता हूं, now you will see the data based on P class. और अगर हम पी क्लास को देखें, पहले सारे फर्स्ट, फर्स्ट क्लास के, फिर सेकंड के, फिर थर्ड के, ठीक है। So this is how you can order. और ये बेसिक फिल्टरिंग है, अगर आपको पता हो, ये बहुत बेसिक फिल्टरिंग है। और ये स्क्वायर ब्रैकेट का काम ये है कि डेटा फ्रेम लो, उसके अंदर जाओ, स्क्वायर ब्रैकेट का मतलब ये है, फिर उनको ऑर्डर में करो। किस बेस पे ऑर्डर में करूं, वो कहता है आप कहें D F dollar sign P class, जिस भी कॉलम का नाम है उसकी बेस पे कॉमा लगा के रोज हमें कोई रेंज नहीं बतानी, and that's it. This is how you, you can reorder the data set. और अगर मैं इसको, इसी डेटा को यहां पे लिख दूं D F underscore ordered underscore P class और इसको मैं ऑब्जेक्ट के अंदर स्टोर कर दूं, I will have another data set which is sorted based on P class. सही है। सो ये एक बेसिक कमांड है जिसे आप यूज कर सकते हैं and you can easily order the data. और ये वो वाली कमांड है जो बारहा दफा हम यूज करते हैं इनसाइड द डेटा फ्रेम्स। अच्छा जी, 19 पे क्या है हमारे पास, लेट्स सी।
अब हमारे पास आएंगी बेसिक स्टैटिस्टिकल टर्म्स जो हम लेते हैं, ठीक है। आपको पता है मीन, मीडियन, मॉड सारी चीजें पता है, but I will just define that. पहले हम देखते हैं मीन, और ये मीन एवरेज वाला है। हम यहाँ पे D F dollar sign age का मीन लेंगे और ऑफ कोर्स हम नल वैल्यूज को रिमूव कर देंगे। मैं इसको रन करता हूं तो हमारे पास 29.62 है। अब आप सोच रहे होंगे ये क्यों रिमूव की जाती हैं, ये इसलिए रिमूव की जाती हैं क्योंकि वो फिर नल वैल्यूज को भी काउंट करता है। ये हो गया आपके पास मीन। इसके बाद आपके पास आता है मीडियन, तो आप जो है 20 नंबर पे रख लें मीडियन। मीडियन ले लें जनाबे वाला, आप एज का ही या फेयर का भी ले सकते हैं। एंड नाउ यू सी कि आपके पास यहाँ पे could not find function median, मेरे पास स्पेलिंग गलत है, एरर आ जाती है। 28 आपके पास मीडियन है, ये कल भी हमने देखा था। Then another term is called, आपको भी पता है, standard deviation of a numeric column, उसको हम एस डी लिखेंगे, हमारे पास स्टैंडर्ड डेविएशन आ जाएगी। सिंपल, ये लें, ये स्टैंडर्ड डेविएशन है। होती क्या है, किस तरीके से होती है, स्टैट के लेक्चर देखिएगा, वहां पे आपको समझ आ जाएगी। Actually this is the dispersion of the data from centre of the data, you know, to the right and the left side, कि सेंटर से डेटा कितना डिस्पर्स हो रहा है दोनों साइडों पे। अब ये तो हो गया स्टैंडर्ड डेविएशन। फिर हमारे पास एक और टर्म आती है जिसको हम बोलते हैं स्टैंडर्ड एरर। स्टैंडर्ड एरर हम कैसे ले सकते हैं, उसके लिए सिंपल हमारे पास फार्मूला होता है। अगर आप स्टैंडर्ड एरर को फाइंड आउट करना चाहते हैं, सो एस ई अगर मैं लिखता हूं, जस्ट इमेजिन मैं एस ई लिखूंगा लेकिन उसका मुझे फॉर्मूला लिखना पड़ेगा, and that formula is this one. Standard error is equal to standard deviation divided by square root of the number of rows या number of samples inside the data. समझ आ गई बात की? सो, अगर आप स्टैंडर्ड एरर का फॉर्मूला देखें, स्टैंडर्ड एरर का, मैं यहाँ पे अपनी बुक के अंदर ही चला जाता हूँ और थोड़ा सा ऊपर जाके सर्च में मैं लिखता हूँ standard error, and hopefully it will bring us to standard error. P value, ये standard error S over square root of N, यानी कि standard error is equal to standard deviation divided by under root या square root of number of samples. तो यूजुअली ये यूज होता है जब आप प्लॉटिंग कर रहे होते हैं। एनी हाउ अगर आप डायरेक्टली इसको ऐसे लिखेंगे तो ये एस ई एक वैल्यू की फॉर्म में आ जाएगा, and here you go, this is standard error. ठीक है, इसी तरीके से हमारे पास एक और टर्मिनोलॉजी होती है जिसे हम बोलते हैं क्वांटाइल। ठीक है, quantiles, quantile of any numeric data you can also find. तो हमारे पास क्वांटाइल्स क्या हैं ये चेक करें, 1 2 3 4 5।
ठीक है। अब मैं आपको समझाता हूं क्वांटाइल्स होते क्या। आपके पास जो क्वांटाइल्स होते हैं वो ये कहते हैं कि अगर एक डेटा को चार हिस्सों में डिवाइड कर लो, चार हिस्सों में डिवाइड कर लो, तो मतलब आप कह लें कि पच्चीस, एक रुपया आपके पास, पहले पच्चीस पैसे हैं, फिर पच्चीस से पचास पैसे तक है, इक्यावन से पचहत्तर तक है, एंड छिहत्तर से सौ तक है। जो चार हिस्से हैं ना उनको क्वांटाइल्स बोला जाता है। जब आप डेटा को चार हिस्सों में डिवाइड करते हैं, बात सुनिएगा, ये जो सेंटर होता है ना डेटा का, this is called interquartile range. यहां पे आपका सबसे ज्यादा डेटा होता है। कल मैं आपको शेड, शेडेड फॉर्म में बता रहा था ना इंटरक्वार्टाइल रेंज का। अब इसी को मैं और अच्छे तरीके से आपको दिखाता हूं। अगर मैं यहां पे इंटर क्वार्टाइल रेंज लिखूं, you will see यहां पे आपका सबसे ज्यादा डेटा होता है। एंड यूजुअली ये चेक करें, ये इस तरह की डायग्राम्स आपको काफी मिल जाएंगी, but I will show you this one, this is much better. And usually it's better कि आप किसी का काम जो है वो सामने लेके उनकी वेबसाइट से ही दिखाएं, बजाय इसके कि मैं इसको अपना बना लूं। सो हियर you go, ये आपका डेटा सारा। कल हमने डिस्ट्रीब्यूशन ड्रॉ की थी, मैंने आपको बताया था ना यहाँ पे सबसे ज्यादा डेटा होता है सेंटर में, ये है सेंटर, इसको बोलते हैं इंटरक्वार्टाइल रेंज। और अगर आपने इसको व्यू करना है based on the box plot, you can also do. Let me see if they have shown any other figure, नहीं है तो मैं यहां से इस पे आ जाता हूं एंड हियर यू गो। अगर आप अपने डेटा का बॉक्स प्लॉट बनाएं then you will see twenty five percent to seventy five percent data, यानी कि ये सेंटर वाले दो पच्चीस पच्चीस परसेंट वाले, यानी कि छब्बीस से पचहत्तर तक का डेटा, वो सारे का सारा आपका इंटरक्वार्टाइल रेंज होता है। यहाँ पे आपका सबसे ज्यादा डेटा लाई करता है, ठीक है। And that's how you can find the quantiles. Zero से पच्चीस तक कितना डेटा आ रहा है, पच्चीस से पचास तक ये है, पचास से पचहत्तर तक ये है, एंड then you have hundred तक। अब ये तो हो गया क्वांटाइल। I Q R भी आप निकाल सकते हैं इसी के थ्रू ही। अगर आपने I Q R find करना है तो उसके लिए आप क्या करते हैं, इंटर क्वार्टाइल रेंज, और ये बेसिकली आपका, अ, आउटलायर्स को रिमूव करने के लिए भी यूज होता है। इसके लिए आप टर्म यूज करते हैं I Q R, और ये आपके पास इंटरक्वार्टाइल रेंज आ गई विच इज सेवनटीन पॉइंट एट सेवन फाइव तक, ठीक है। And usually it's a range, लेकिन हमारे पास एक वैल्यू होती है इंटरक्वार्टाइल रेंज की which is Q three minus Q one. अगर आप गौर करें यहाँ पे तो interquartile is actually Q three minus Q one, यानी कि इतनी वैल्यू में से ये पहला डब्बा आप निकाल दें तो उसको बोलते हैं इंटरक्वार्टाइल रेंज, ठीक है। इंटरक्वार्टाइल रेंज क्या होती है, जो ये आपके पास बॉक्स आ रहा है, क्यू थ्री से माइनस कर दें इतना डिस्टेंस, तो आपके पास ये डब्बा सा बचेगा ना, this is interquartile range. So इसको हम और भी डिटेल में पढ़ेंगे, but for now this is I think fine. अब हम एक प्रॉपर रेंज भी हमारे पास फंक्शन होता है, आप यहाँ पे रेंज लगा दें, रेंज लगाने के बाद कोई भी एक डेटा का आप कॉलम का नाम लिख दें, यू विल हैव रेंज, यानी कि मिनिमम से मैक्सिमम तक कितनी है। तो वो जो तरीका स्टार्ट में मैंने आपको मिन मैक्स का बताया था, इसका एक और तरीका होता है कि आप रेंज लिख दें, क्या ख्याल है? Range is much better than just writing minimum and then maximum. तो आपको पता होना चाहिए एक ही काम करने के कई तरीके हैं। मिनिमम भी हो गया, मैक्सिमम भी आ गया रेंज के अंदर। That brings to our next point which is, अब हम देखेंगे काउंट्स। ठीक है, कुछ डिफरेंट किस्म के हमारे पास पैरामीटर्स होते हैं जिनसे हम काउंट चेक करते हैं। फॉर एग्जांपल मैं यहां पे लिखता हूं टेबल। ठीक है, टेबल क्या करेगा, आप किसी भी कैटेगोरिकल कॉलम को डील करते हैं। पिछले थे हमारे basic statistics for numeric column, mean median mod, uh, mean median and बाकी। अब हम कैटेगोरिकल कॉलम को चेक करते हैं। मैं यहां पे टेबल लिखता हूं, हमारे पास यहां पे काउंट आ जाए ना सभी का। मैं कल आपको समझा रहा था ना कि जब हमारे पास कैटेगोरिकल वेरिएबल होते हैं तब हम डिफरेंट तरीके से डील करते हैं। And now we are going to deal, मैं यहां पे लिख देता हूं कैटेगोरिकल वेरिएबल फ्रीक्वेंसीज। ठीक है, अब ये देखिए आपने सिर्फ टेबल लिखना है तो आपके पास एक टेबल आ जाएगा स्पेसिफाइंग फर्स्ट क्लास के कितने मेंबर्स हैं हमारे पास, सेकंड के एंड थर्ड के। तो एक ही कमांड आपको तीनों क्लासेस का काउंट बता देंगी। अगर आपको ऐसे समझ नहीं आ रही इसको क्लास करके देख लें, here you go, first second third. कितना आसान है चीजों का काउंट फाइंड करना। And this is how you can find कि आपके सिस्टमैटिक रिव्यू या मेटा एनालिसिस के अंदर स्पेसिफिक एक कॉलम के अंदर कितनी वैल्यूज किस कॉलम की, कितनी वैल्यूज किस कॉलम की है। And this is called frequency of each class in the P class column या क्लास कॉलम। ठीक है, how to find the frequencies. Frequencies होता है कितनी दफा एक चीज बार बार आ रही है। ठीक है, अगर मैं आपसे पूछूं कि मेल और फीमेल कितनी है तो आप टेबल लगा के डेटा के अंदर डी एफ सेक्स लिख देंगे, सिंपल। मेल हमारे पास 314 है, फीमेल 577 है, आ, मेल 577 है, फीमेल 314 है। अब आपको यहीं से अंदाजा हो गया बंदे ज्यादा थे टाइटैनिक में। ठीक है, अब यहीं पे एक और काम भी हो सकता है, और वो काम क्या है कि आप और डेटा को देखें। फॉर एग्जाम्पल मेल फीमेल हो गया, इम्बार्क्ड कौन कहां से चढ़ा था, ठीक है, हु चाइल्ड कितने थे, मेल कितने थे, फीमेल मेन कितने थे, वुमेन कितनी। मैं हु वाले कॉलम का देखता हूं यहाँ पे टेबल, टेबल के अंदर हम लिखते हैं D F dollar sign who. Look 83 बच्चे थे, सीधा पता चल गया जी टाइटैनिक में कितने बच्चे ट्रेवल कर रहे थे, 83। देन 537 बंदे, 271 औरतें। ठीक है, अब चाइल्ड में मेल फीमेल भी हो सकते हैं, समझ आ गई बात की। This is how you can actually find the frequency. अब हम आगे चेक करते हैं, ये तो होगी फ्रीक्वेंसी। फ्रीक्वेंसी के आगे भी कुछ मतलब की चीजें हमारे आती हैं, जैसे मैं लिखता हूं लेंथ। लेंथ ऑफ डीएफ में अगर लिखूंगा इसका मतलब क्या है, कितने डेटा फ्रेम के अंदर आपके पास क्या है, कॉलम्स, लेंथ। यही फंक्शन जो है Python के अंदर एल ई एन के नाम से होता है और वो पूरे के पूरे डेटा की रोज बताता है। सो चैट जीपीटी कभी कभार मसला करता है। ये हो गया लेंथ ऑफ डी एफ। अगर मैं लिखूं length of D F dollar sign और यहां पे मेल फीमेल का पता करूं तो हमारे पास यहां पे चेक करें, ये हमें बताएगा कि कितनी लेंथ है हमारे पास पूरे के पूरे इस एक कॉलम की, विच ऑल्सो टेल्स अस कि ये अब नंबर ऑफ रोज बता रहा है। समझ आई बात की? क्यों भला? क्योंकि डेटा की डायमेंशन वन हो गई है ऊपर से नीचे की तरफ। नहीं समझ आई? समझ रहे हैं बात को? हमने ऊपर से नीचे डेटा की एक डायमेंशन हो गई। मैं आपको दोबारा समझाता हूं। जब आप लेंथ ऑफ डेटा फ्रेम देखते हैं then it brings us fifteen variables हैं इस डेटा में, ठीक है। जब हम एक वेरिएबल की लेंथ चेक करते हैं देन इट ब्रिंग्स अस, एक ही डायमेंशन है तो लेंथ उसकी आनी है ना। अगर एक डब्बे को सीधा रख लें और उसको मापें, वो उसकी लंबाई है, उसको दूसरी तरफ से भी मापेंगे वो भी उसकी लंबाई होगी, but you can name them लंबाई और चौड़ाई, इट्स अप टू यू। समझ रहे हैं बात को? एंड यूजुअली डेटा फ्रेम पे डिपेंड करता है। जब हम डेटा फ्रेम की बात करते हैं डेटा कितना बड़ा है, सो इट सेज लेंथ का मतलब ये है कि आपके पास डेटा फ्रेम के अंदर वेरिएबल्स कितने हैं, number of variables, you are not talking about rows. लेकिन जैसे लेंथ ऑफ सेक्स को चेक करते हैं या किसी भी एक कॉलम को चेक करते हैं, then you have what number of, आपके पास जितनी वैल्यूज हैं। अब एक और फंक्शन यहां पे आता है, अगर मैं लेंथ लिखूं, L E N G T H length लिखता हूं और इसके साथ ही मैं यूनिक लिख देता हूं, that finds us the unique values in specific column, और वो कोई भी कॉलम हो सकता है, ठीक है। लेट्स सी, यहां पे हमारे पास दो यूनिक वैल्यूज हैं, मेल फीमेल, बस, यानी कि नंबर ऑफ यूनिक वैल्यूज, समझ आई, length of unique values inside this. अब अगर आप डेटा फ्रेम पे देखें आपको समझ तो नहीं आएगी ना कितनी यूनिक वैल्यूज हैं। फॉर एग्जाम्पल क्लास को देखते हैं तो कितना आएगा आपके पास जी answer, L E N G T H, and then मैं यहाँ पे डी एफ नहीं सॉरी यूनिक, यूनिक लगाने के बाद मैं डी एफ क्लास लिखता हूँ, एज की बजाय क्लास कर देते हैं यहाँ पे, देखिएगा यूनिक वैल्यूज तीन है। अब देखिएगा अगर मैं यही काम एज पे करता हूं क्या होता है, देखिएगा D F age and boom, you have 89 different ages inside your data. किसी की 26 है, किसी की छब्बीस या दो है। So you can find even the smallest possible uniqueness in your data set, smallest possible I am saying. अब एक आपको और मजे की बात यहां पे बताता हूं। अगर मैं यही काम लेंथ एज की बजाय कॉपी पेस्ट, देखिएगा मैं यहां पे अब लिखता हूं इम्बार्क, enter, 4 unique values हैं। लेकिन देयर इज अ बट, अगर मैं यहां पे टेबल के अंदर एम्बार्क लिखता हूं तो क्या होता है, table df embarked run, we have 3 towns. तो यहां पे 4 क्यों आ रहा है यूनिक वैल्यूज में, कोई बता सकता है? बहुत आसान आंसर है। डिड यू रिमेंबर के इसके अंदर मिसिंग वैल्यूज भी हैं 2, समझ आई? And that's why if you have to look into the data set, you first need to clean the data and then you need to report the information like this, because there are two unique value, uh, two missing values. इस वजह से यहाँ पे ये यूनिक वैल्यूज 4 दे रही हैं हमें, लेकिन ओरिजिनली 3 है। सो हर स्टेप दूसरे के साथ लिंक्ड है, एंड जब तक आप इंप्यूट नहीं करते आप उसको नहीं देख सकते। ये actually not a number values को इसके अंदर लेके आ रहा है, उन, उनको भी as a unique value count कर रहा है। क्यों, मैं अभी आपको दिखाता हूँ। यहां पे चेक कीजिएगा, हमारे पास है जनाब डेक का कॉलम, ये खाली डब्बा तो नहीं है ना, एन ए लिखा हुआ है। सो यूजुअली जहां पे खाली होता है वहां पे एन ए आ जाता है। So that's how you can see the difference कि यूनिक वैल्यूज हमारे पास कैसे आ रही हैं। क्लियर होगी बात ये वाली? और ये बहुत ज़्यादा लोगों को ये मसला होता है, ऐसी चीज़ों का उन्हें समझ नहीं आ रही होती। अब आगे चलते हैं, यूनिक वैल्यूज़ की आपको समझ आ गई है किस तरीके से फाइंड आउट करनी है। अब यहाँ पे इसको मैं 26 कह देता हूँ यूनिक वैल्यूज़ को। Next we, we go towards 27, 27 तीन रह गई हैं जी पीछे, मैं इससे ज़्यादा नहीं बताऊंगा। अब हमने प्रोपोर्शन टेबल देखने हैं, ठीक है। मैं यहाँ पे लिखता हूँ प्रॉप डॉट टेबल, ये बेसिक फंक्शन है बेसिकली, मैं कुछ नहीं और कर रहा। हमने वो जो टेबल पहले बनाया था ना, ये जो टेबल की कमांड मैंने आपको लगा के दिखाई एम्बार्क्ड की, सेम हम यहाँ पे लगाते हैं, लेकिन साथ में प्रॉप टेबल लिख देते हैं, proportion table. Here you go. Now you are having, instead of numbers you are getting proportions from one. एक टोटल प्रोपोर्शन है और उसका कितना हिस्सा कौन सी वैल्यू है, कितना हिस्सा कौन सी वैल्यू है, फ्रैक्शंस। समझ रहे हैं? आपके पास 100 रुपए हैं, 30 रुपए आपने छोटे भाई को दे दिए, 20 रुपए दे दिए बड़ी बहन को, आपके पास कितने बचे? यानी कि 100 की डिवीजन कैसे की है आपने, कितने परसेंट किसके पास गया। सो अगर आप इसको 100 देखें तो ये 55% है, ये 20% है, ये 24% है। So this is how you can say कि fraction of people is more than 50% if we talk about third class. समझ आई? फ्रैक्शन एक में से होती है, परसेंट 100 में से होती है। So if you multiply this by 100 then you can get an idea. अब ये बेसिक मैथमेटिक्स है। अब यहाँ पे अगर मैं दोबारा से फ्रैक्शंस करके दिखाऊंगा दैट विल साउंड सिली, तो होपफुली आपको समझ आ रही है कि मैं यहाँ पे क्या कह रहा हूँ। हमने कुछ नहीं किया, प्रोपोर्शन टेबल लगाया और टेबल अंदर लिख दिया, दैट्स इट। बहुत ही आसान काम है। अब अगर आप चाहते हैं इसी को, ओके, Find percentage of each class, तो वो भी फाइंड आउट कर सकते हैं। सिर्फ हंड्रेड के साथ मल्टीप्लाई करना, जो मैं पहले भी आपको समझा गया था, ठीक है। सो ये परसेंट हो गया, and this is how you can see the data. और ये डेटा बहुत इंपॉर्टेंट है, ख़ास तौर पे systematic review, meta analysis, research writing के लिए ये डेटा बहुत इंपॉर्टेंट होता है, क्योंकि whenever you are defining something के एक दूसरे से बड़ी चीज़ है, दूसरे से छोटी है, then you need to define that in percentage और इन फ्रैक्शन और इन नंबर, कि एक दूसरी चीज़ से कितनी बड़ी है। फ्रीक्वेंसी में हम देख रहे हैं यहाँ पे प्रोपोर्शन टेबल, और ये हम बता रहे हैं। और आप अगर गौर करें, ये पाई चार्ट की तरह ही न्यूमेरिक डेटा है ना हमारे पास, पार्ट्स ऑफ होल, ठीक है। So this is how you can see that proportion table. अब आपको यहाँ पे एक मजे की चीज दिखाने लगा हूँ, which is my favourite one, that is आपका कोरिलेशन, ठीक है। और core basically simple basic function के साथ आप दो न्यूमेरिक कॉलम्स का कोरिलेशन देख सकते हैं। एज और फेयर का हम देख रहे हैं, कोरिलेशन टेस्ट होता है कि एक दूसरे के बढ़ने से बढ़ रही है एक क्वांटिटी या कम हो रही है, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है या इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है। बेसिकली ये फिजिकल टर्मिनोलॉजीज हैं, या आप कह सकते हैं फिजिक्स के अंदर या मैथमेटिक्स के अंदर यूज होती हैं। And if we run this, हमारे पास क्या आ रहा है, एन ए। अगेन क्यों आ रहा है, you know that. क्यों आ रहा है, क्योंकि हमारे पास मिसिंग वैल्यूज हैं। और इसका तरीकाकार क्या है, या तो हम यहाँ पे, अ, उनको रिमूव करेंगे, N A dot R M is equal to true कर देंगे, या हमारे पास कोई और तरीका होना चाहिए। मैं ट्रू वाली कमांड लगा के देखता हूँ, अगर ये काम की ठीक है, वरना we have to go towards another strategy. Error, हमारे पास यहाँ पे ये कमांड नहीं लगा सकते। So what we have to do whenever you are finding a correlation of two quantities, those two quantities should be having no missing values. It shouldn't have any missing values. ठीक है। तो इस वजह से अक्सर औकात लोगों को एरर आती, बंदे सर पकड़ के बैठ जाते हैं, ये हो क्या रहा है, समझ रहे हैं बात को। और उसका तरीकाकार क्या होता है कि आप जो है वो डिफरेंट किस्म का जो, अ, कमांड्स यूज़ कर सकते हैं। मैं यहाँ पे एक कमांड लिखता हूँ, अगर ये काम करेगी ठीक है, वरना we will use another one. यहाँ पे मैं लिख देता हूँ से for example complete dot obsolete, ये फंक्शंस होते हैं basically, and here you go, ठीक है, समझ रहे हैं बात को। सो ये बेसिकली क्या कर रहे हैं, जितना भी डेटा अवेलेबल है उसकी बेस पे कोरिलेशन बना रहा है, सही है। ये भी एक तरीका होता है, but the best way is to impute missing values first and then do the correlation. समझ गए बात को। और एरर से घबराना नहीं है, एरर की वजह तलाश करनी है। That makes you a nice scientist और best scientist I would say. अगर आप परेशान हो गए फिर साइंस में ना आए, आप वहीं पे चलेंगे, लो दो रुपये ग्लास, बीस रुपये ग्लास, समझ रहे।
मार्केटिंग में चले जाएं जो बेसिकली सिर्फ चीज़ें बेचनी है, कोई साइंस नहीं है उसमें, सिर्फ लोगों को समझना है, दैट्स इट। साइंस के अंदर या साइंटिफिक राइटिंग के अंदर या डेटा एनालिसिस के अंदर you need to learn how to tackle with issues. 28 number समझ आ गया जी कोरिलेशन, और ये हमेशा न्यूमेरिक वेरिएबल, वेरिएबल्स के अंदर होता है। देन मैं आपको दो बेसिक प्लॉट लास्ट पे दिखा देता हूँ ताकि हमारे पास काफ़ी चीज़ें जो है क्लियर हो जाएं। हिस्ट प्लॉट हमने कल भी देखा था, आज दोबारा से मैं आपको दिखाता हूँ। अगेन वही चीज़ है, यहाँ पे नंबर ऑफ पिन्स भी आप देख सकते हैं, दे सकते हैं, but I would just keep it like this. And next हमारे पास जो 30 या last one for this lecture is very easy, box plot. और बॉक्स प्लॉट के अंदर हम किसी भी एक कॉलम का बॉक्स प्लॉट चेक कर लेते हैं। And this is was, this is actually interquartile range, ये वाली जो चीज़ है, समझ रहे हैं, ये थी वो चीज़ जो मैं आपको दिखा रहा था। अब बॉक्स प्लॉट को जो बंदा समझ जाए ना उसे डेटा की समझ आ जाती है। ये आपकी एक्सट्रीम पॉइंट क्यू फोर, ये उससे भी बाहर वैल्यूज फिर रही हैं which we can take as outliers. और एक फॉर्मूला आता है I Q R interquartile range multiplied by 1.5, उससे ऊपर जितनी वैल्यू हो वो आउटलायर है। आई क्यू आर को डेट से मल्टीप्लाई करो, वो यहां पे कोई पॉइंट आता है इस जगह पे करके, उसके ऊपर जो भी आ गया वो आउटलायर है। एंड आउटलायर्स को रिमूव करना आपके डेटा में जरूरी होता है, but these outliers sometimes can give you some idea and sometimes can give you some bad, uh, impression in the data. और इसी को अगर I Q R multiplied by 1.5 इस साइड पे माइनस के साथ जब मल्टीप्लाई करेंगे तो दूसरी एक्सट्रीम बन जाएगी, प्लस के साथ करेंगे ऊपर, माइनस के साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो नीचे को। सो, ये बॉक्स प्लॉट होता है। ये सेंटर में लाइन क्या कहलाती है भला पता है? ये सेंट्रल टेंडेंसी है। कौन सी सेंट्रल टेंडेंसी है कोई बता सकता है? This is median not mean, keep in mind this is median. और इंटरक्वार्टाइल रेंज आपके डेटा को सॉर्ट करके बनती है, that is why this is median. You can also plot mean line which will be around here. क्यों? क्योंकि ऊपर डेटा आ रहा है आपके पास, ठीक है। सो बॉक्स प्लॉट के अंदर ये वाली ऐसे लाइन होती है। ये थी जी आपकी 30 कमांड्स। ये सारी की सारी कमांड्स 30 से ज़्यादा ही हैं, बल्कि एक दो, लेकिन हम ग्रुपिंग करके अगर देखें तो ये 30 के अंदर समा जाती हैं। And this is how you can actually see कि आपके पास कितनी किस्म की आर के अंदर बेसिक कमांड्स जो हैं वो यूज़ होती हैं। Of course there are many other plot type, और जो मेरी फेवरेट है, अगर मैं यहाँ पे प्लॉट लिखूँ, प्लॉट लिखने के बाद डी एफ लिख दूँ सिर्फ, लेट्स सी क्या होता है। मैं इसको रन करता हूँ, आप देखें यहाँ पे ये मुश्किलों में पड़ गया, ज़रा मुश्किलों से निकला हल्का सा, और मेरे पास आया कुछ भी नहीं है सिवाय इस प्लॉट के। That's the beauty of R. आप कुछ भी ना के उसको वो फिर भी कुछ ना कुछ बना देता है, और ये पूरे डेटा का इसने एक ही प्लॉट बना दिया है। कल मैं बात कर रहा था ना सारे बेसन का एको पकौड़ा, ये वो है।
ठीक है, समझ रहे हैं बात को? वो बेसन होता है ना, पकौड़े छोटे छोटे बनाने होते हैं, वो बंदे ने सारे ही बना दिए, ये वही है, आर ने सारे बेसन का एक ही पकौड़ा बना दिया। सो आप देख सकते हैं कि आपके पास हर एक कॉलम है, यानी कि सर्वाइव्ड का कॉलम है और नीचे को सारा सर्वाइव्ड का कॉलम ही आ रहा है। अगर ये न्यूमेरिक कॉलम हो और न्यूमेरिक के साथ हो तो आपके प्लॉट डिफरेंट बनते हैं, कैटेगोरिकल के साथ हो तो डिफरेंट होता है। तो ये बेसिकली आपका एक हर वेरिएबल का दूसरे वेरिएबल के साथ कोई ना कोई प्लॉट बन रहा है। सेंटर में देखें डायगोनल लाइन के ऊपर तो ये वेरिएबल्स हैं आपके, और अगर ये सर्वाइव्ड है, ये पी क्लास है, तो ये दोनों का कॉम्बिनेशन है। ये सर्वाइव्ड है तो ये सेक्स है, तो ये मेल फीमेल दोनों का कॉम्बिनेशन इस तरीके से आ गया। ठीक है, जो मजे की बात है, आप देखें एज का फेयर के साथ अच्छा प्लॉट बनता है, something like this, because both are numeric. And this is how you can learn कि आर बहुत कुछ कर सकता है। बड़े डेटा पे ये कमांड कभी ना चलाइएगा, वरना आप बैठ जाएंगे, हैंग हो जाएगा आर, इवन पीसी भी हैंग हो जाएगा, and then it will be a problem for you. ठीक हो गया जी, समझ आ गई। अब ये थे जी आपके पास तीस ऐसी बेसिक कमांड्स जो बहुत ज़रूरी हैं, और ये सारी की सारी गिटहब पे, जिनका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगा, और आप लोगों को पता ही होगा कि अभी इस वक्त जो गिटहब रेपोजिटरी का लिंक है वो पिछले लेक्चर्स में भी आपके पास आ गया। सो आई एम होपफुल कि आप इनको प्रैक्टिस करेंगे इन कमांड्स को बहुत ज़्यादा दफ़ा, और प्रैक्टिस करने के साथ साथ आप डिफरेंट डेटा सेट्स पे भी लगा के देखेंगे। मैंने टाइटैनिक पे लगाया, but you choose your data, जो आपका अपना डेटा है मीनिंगफुल, उससे इंटरप्रिटेशन लें और उसको लिखते जाएं। हर किसी के पास कुछ ना कुछ डेटा सेट में होगा, राइट जी।